ठीक है, अब हमें यहाँ पे क्या करना है, देखो अब हम चलते हैं प्रोडक्ट कंट्रोलर के ऊपर। ठीक है भाई, देखो व्यू बन गया हमारे पास। तो जब भी हम अपने वो जो हमारे पास ऐड प्रोडक्ट वाला फॉर्म है उसके अंदर जैसी डेटा देंगे और जब क्रिएट पे क्लिक करेंगे, सबमिट पे क्लिक करेंगे, तो रिक्वेस्ट जाएगी एक दूसरे ऐड प्रोडक्ट के मेथड के पास और इसके ऊपर हम लगा देंगे एच टी टी पी पोस्ट। ठीक है, क्योंकि जब भी आप फॉर्म सबमिट करते हो तो पोस्ट रिक्वेस्ट काम करती है, तो वो जो पोस्ट रिक्वेस्ट है वो हमारे पास यहाँ पे आएगी। और यहाँ पे देखो वो जितना भी डेटा है वो मैं यहाँ पे कैच करूंगा इस ऐड प्रोडक्ट के पैरामीटर के अंदर, और वो जो पैरामीटर बनेगा वो किस टाइप का होगा, प्रोडक्ट व्यू मॉडल टाइप का होगा। ठीक है, और यहाँ पे मैं इसके ऑब्जेक्ट का नाम रख देता हूँ, पैरामीटर का नाम रख देता हूँ प्रॉड। ठीक है, आपका आपकी मर्जी, आप यहाँ पे कुछ भी इसका नाम रख सकते हो। ठीक है, ठीक है, मतलब जब हम अपना वो जो फॉर्म है उसको सबमिट करेंगे, ठीक है, तो उसका जितना भी डेटा है, मतलब टेक्स्ट बॉक्सेस का जितना भी डेटा है वो इस पैरामीटर के अंदर यहाँ पे आके स्टोर होगा, जिसका क्या नाम रखा है हमने, प्रॉड। ठीक है, तो अब यहाँ पे देखो इसके अंदर हमें कोडिंग करनी है। ठीक है, तो सबसे पहले मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक स्ट्रिंग वेरिएबल बनाता हूँ और उसका मैं नाम यहाँ पे रखता हूँ फाइल नेम। ठीक है, ये स्ट्रिंग वेरिएबल होगा, इसको मैं यहाँ पे फिलहाल एम्प्टी छोड़ देता हूँ। ठीक है, और उसके बाद यहाँ पे देखो, यहाँ पे आके मैं एक if condition यहाँ पे लगाता हूँ और इसके अंदर यहाँ पे देखो मैं क्या कहता हूँ कि जो प्रॉड है इसके अंदर हमारे पास जो फोटो वाली प्रॉपर्टी है, कौन सी प्रॉपर्टी, जो कि हमारी image को एक्सेप्ट कर रही है। ठीक है, तो यहाँ पे मैं कह देता हूँ कि भाई अगर ये नल नहीं है, ठीक है, अगर ये नल के बराबर नहीं है तो क्या करो, यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे मैं एक क्लास यूज करूंगा जिसका क्या नाम है, पाथ, पाथ डॉट कंबाइन यहाँ पे मैं यूज करूंगा। ठीक है, और इसके अंदर यहाँ पे देखो एक काम करूंगा, लेकिन उसके लिए मुझे यहाँ पे क्या करना है, एक वेब होस्ट एनवायरनमेंट क्रिएट करना है। ठीक है, तो उसके लिए यहाँ पे आ जाओ, टॉप पे चलते हैं, जहाँ पे मैंने अपने कंटेक्स्ट का वेरिएबल बनाया ना, यहाँ पे मैं एक और वेरिएबल बनाऊंगा। ठीक है, किस टाइप का, यहाँ पे देखो आई वेब होस्ट एनवायरनमेंट। ठीक है, और यहाँ पे टैप कर देता हूँ तो इसने हमारे वेरिएबल का नाम क्या रख दिया, ई एन वी। क्योंकि भाई देखो मैंने क्या बताया था कि हमें क्या करना है, अपनी image upload करनी है, तो वो जो image upload होती है फिजिकली वो किसी फोल्डर में जाके स्टोर होती है और वो फोल्डर मैं अभी अपने प्रोजेक्ट के अंदर बनाऊंगा, और ये सारा काम होता है वेब होस्टिंग के एनवायरनमेंट में। तो उसको मैनेज करने के लिए यहाँ पे हमने देखो ये आई वेब होस्ट एनवायरनमेंट जो इंटरफेस है उसका यहाँ पे हमने यहाँ पे वेरिएबल बनाया। अब इसको भी इनिशियलाइज किस तरह से करेंगे, यहाँ पे देखो जिस तरह से मैंने अपने कंस्ट्रक्टर के अंदर ये कंटेक्स्ट डीबी कंटेक्स्ट को इनिशियलाइज किया था ना, उसी तरह यहाँ पे देखो मैं कॉमा लगाता हूँ और फिर देखो खुद ही यहाँ पे आ गया, टैप कर दो, ये पूरी लाइन यहाँ पे खुद ही ऐड हो जाएगी, देख रहे हो। ठीक है, और फिर यहाँ पे देखो ये ऑटोमेटिक यहाँ पे इस तरह से इनिशियलाइज भी हो गया, मतलब इसका भी ऑब्जेक्ट बन गया, मतलब अब मैं इस ई एन वी को यूज करूंगा। ठीक है, तो यहाँ पे आ जाओ नीचे, ठीक है, जो ऐड प्रोडक्ट वाला काम किया था पाथ डॉट कंबाइन में, अब इसके अंदर मुझे क्या लिखना है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो मैं कहता हूँ ये जो ई एन वी वाला वेरिएबल है ई एन वी डॉट, और इसके अंदर यहाँ पे मैं कहूंगा वेब रूट पाथ। ठीक है, और वो पाथ क्या होगा, यहाँ पे देखो मैं यहाँ पे इमेजेस के नाम से एक फोल्डर बनाऊंगा। ठीक है, और इस फोल्डर का जो भी एड्रेस है वो मैं एक स्ट्रिंग वेरिएबल के अंदर इस तरह से गेट कर लेता हूँ। ठीक है, मतलब ये जो हमारा इमेजेस का फोल्डर है जो कि अभी मैं बनाऊंगा उसको मैं यहाँ पे गेट कर रहा हूँ, ठीक है, अपने फोल्डर के वेरिएबल के अंदर। तो यहाँ पे आ जाओ, देखो डब्ल्यू डब्ल्यू रूट के अंदर, क्योंकि जितनी भी हमारी स्टैटिक फाइल्स होती हैं, ठीक है, चाहे सी एस एस की हो, जावास्क्रिप्ट की हो या इमेजेस हो, वो सारी डब्ल्यू डब्ल्यू रूट के अंदर हम स्टोर करते हैं। तो देखो डब्ल्यू डब्ल्यू रूट के अंदर यहाँ पे मैं एक फोल्डर बनाता हूँ, इसके ऊपर राइट क्लिक करते हैं, ऐड पे जाते हैं और यहाँ पे मैं न्यू फोल्डर लेता हूँ और इस फोल्डर का नाम मैं वही रख देता हूँ जो मैंने अपना यहाँ पे दिया है, इमेजेस, ठीक है। देखो इमेजेस, और यहाँ पे भी मैंने यही इसको यहाँ पे पास कर दिया और इसका जो भी रेफरेंस है वो यहाँ पे फोल्डर के वेरिएबल के अंदर मैंने गेट कर लिया। इसका मतलब ये जो हमारे पास पाथ है ना, ठीक है, ये हमारे पास इस फोल्डर के अंदर आ गया, मतलब इमेजेस वाला फोल्डर हमारे पास फोल्डर के वेरिएबल के अंदर आ गया, ठीक है। ठीक है, अब यहाँ पे देखो, अब मैं एक और यहाँ पे लाइन लिखता हूँ। भाई देखो जो मैंने फाइल नेम वाला वेरिएबल टॉप पे बनाया था ना, इसको मैं यूज कर रहा हूँ और इसके अंदर यहाँ पे देखो मैं एक क्लास यूज कर रहा हूँ गुइड। गुइड मतलब ग्लोबली यूनिक आइडेंटिफायर, ठीक है। और इसके अंदर मैं यहाँ पे एक मेथड यूज कर रहा हूँ न्यू गुइड का, ठीक है। और इसको मैं यहाँ पे टू स्ट्रिंग के अंदर क्या कर रहा हूँ, कन्वर्ट कर रहा हूँ, ठीक है। ये अभी मैं समझाता हूँ आपको कि मैं क्या कर रहा हूँ। मतलब देखो ये वाला जो हमारे पास गुइड डॉट न्यू गुइड वाला जो मेथड है, ये पता है क्या करके देगा, ये हमें एक रैंडम कैरेक्टर जनरेट करके देगा, ठीक है। और इसके साथ मैं कॉन्कैटिनेट करता हूँ, यहाँ पे देखो एक अंडरस्कोर, ठीक है, और इसके साथ यहाँ पे देखो मैं कॉन्कैटिनेट करता हूँ किसे, ये जो हमारा प्रोडक्ट है, ठीक है, जो पैरामीटर के अंदर आ रहा है, इसके अंदर जो फोटो है, ठीक है, उसके अंदर से मैं फाइल नेम को गेट कर रहा हूँ, ठीक है। देखो ये वाला, मतलब देखो मैं यहाँ पे करना क्या चाह रहा हूँ, देखो ये वाला जो कोड है ना गुइड डॉट न्यू गुइड, और इसको टू स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर रहा हूँ, ये हमें एक रैंडम कैरेक्टर्स क्या करेगा, हर दफा जनरेट करके देगा। मतलब जब भी मैं image upload करूंगा तो हर दफा ये हमें एक रैंडम कैरेक्टर जनरेट करके देगा। और इसके बीच में यहाँ पे देखो मैं अंडरस्कोर डाल रहा हूँ और यहाँ पे देखो मैं क्या कॉन्कैटिनेट कर रहा हूँ, जो हमारी image का नाम होगा। फॉर एग्जाम्पल मैंने एक image upload की, उसका नाम क्या था, आदिल डॉट पी एन जी, तो आदिल डॉट पी एन जी यहाँ पे अंडरस्कोर के साथ कॉन्कैटिनेट होगा और इसके शुरू में हमारे पास कुछ रैंडम कैरेक्टर्स कॉन्कैटिनेट होने के बाद इस फाइल नेम के वेरिएबल के अंदर स्टोर हो जाएंगे, ठीक है। तो ये वाली आपने लाइन लिखनी है। उसके बाद नेक्स्ट, अब देखो नेक्स्ट लाइन में हमें यहाँ पे क्या लिखना है, यहाँ पे देखो एंटर करते हैं, यहाँ पे मैं एक और वेरिएबल बनाता हूँ, ठीक है, और इसका नाम मैं यहाँ पे रख देता हूँ फाइल पाथ, ठीक है, क्या नाम रख रहा हूँ, फाइल पाथ। और इसके अंदर दोबारा यहाँ पे जो हमारी पाथ क्लास थी उसका एक मेथड होता है कंबाइन, उसको मैं यूज करता हूँ। और इसके अंदर आप देखो यहाँ पे मैं सबसे पहले ये फोल्डर वाला वेरिएबल पास करता हूँ और कॉमा लगा के ये जो फाइल नेम, ठीक है, ये वाला वेरिएबल पास करता हूँ, ठीक है। तो आप देखना यहाँ पे क्या होगा, मतलब देखो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ कि ये जो फोल्डर था जिसके अंदर इमेजेस का फोल्डर है, और यहाँ पे देखो जो हमारी पूरी फाइल नेम है, मतलब ये वाला जो पूरा का पूरा फाइल नेम है, इन दोनों को मैं कॉन्कैटिनेट करके कहाँ पे पास कर रहा हूँ, फाइल पाथ के एक वेरिएबल के अंदर पास कर रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद आगे देखो नेक्स्ट लाइन में यहाँ पे देखो ये जो हमारे पास पैरामीटर था प्रॉड, इसके अंदर जो फोटो है, ठीक है, इसको मैं यूज कर रहा हूँ और इसके अंदर एक मेथड होता है जिसका नाम है कॉपी टू, ठीक है। कॉपी टू के अंदर अब देखो मैं यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट यहाँ पे पास करता हूँ, एक क्लास है हमारे पास जिसको हम कहते हैं फाइल स्ट्रीम, क्या कहते हैं, फाइल स्ट्रीम। और इसके अंदर यहाँ पे देखो इसके पहले पैरामीटर के अंदर यहाँ पे मैं पास करूंगा ये फाइल पाथ वाला वेरिएबल, ठीक है, कॉमा लगाता हूं और उसके बाद यहाँ पे मैं कहता हूं फाइल मोड, ठीक है, ये जो फाइल स्ट्रीम है इसका फाइल मोड होता है और फाइल मोड में यहाँ पे यूज कर रहा हूँ क्रिएट। तो अब जरा इस लाइन को समझो कि मैंने यहाँ पे क्या किया है। भाई देखो यहाँ पे मैं कह रहा हूँ ये जो हमारे पास जो भी फोटो आई है ना उसको हमें कॉपी करना है इस फाइल पाथ के ऊपर। इसका मतलब जो image है ना उसको हमें यहाँ पे जनरेट करना है, क्रिएट करना है इस फाइल पाथ के ऊपर। और ये वाला जो काम है हमें कौन करके देगा, फाइल स्ट्रीम वाली क्लास। मतलब ये जो प्रोडक्ट है, ठीक है, जो भी मैं ऐड करूंगा अपनी image वो कॉपी हो जाएगी हमारे पास इस पाथ के ऊपर। और ये वाला कौन सा पाथ है, जो मैंने इमेजेस का फोल्डर बनाया है ना, ये वाला पाथ मैंने यहाँ पे स्टोर करवा दिया, सही है, ठीक है। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे देखो अब ये जो हमारी प्रोडक्ट क्लास थी ना, कौन सी क्लास, प्रोडक्ट, मैं यहाँ पे प्रोडक्ट व्यू मॉडल यूज नहीं कर रहा, मैं यहाँ पे प्रोडक्ट क्लास यूज कर रहा हूँ। कौन सी वाली, ये वाली, ठीक है, ये वाली यूज कर रहा हूँ जिसके अंदर हमारे पास image पाथ स्ट्रिंग था, ठीक है। तो इसको मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ और यहाँ पे मैं इसका ऑब्जेक्ट बनाता हूँ, इसका नाम रखता हूँ पी, ठीक है, और यहाँ पे आके न्यू, ठीक है, और उसके बाद दोबारा यहाँ पे प्रोडक्ट, ठीक है, प्रोडक्ट, और यहाँ पे देखो इसका कंस्ट्रक्टर पास किया और उसके बाद देखो सेमीकोलन लगाने के बजाय यहाँ पे मैं इसका ये जो हमारे पास कर्ली ब्रैकेट होता है ना, यहाँ पे मैं इसको इस तरह से पास कर देता हूँ। और अब इसके अंदर देखो हमारे पास जो पहली प्रॉपर्टी है इस ऑब्जेक्ट के अंदर वो कौन सी है, नेम, ठीक है। नेम के अंदर यहाँ पे मैं पास कर देता हूँ। देखो मैं कह रहा हूँ ये जो प्रॉड है ना, ठीक है, इसके अंदर से जो नेम की प्रॉपर्टी है वो आप यहाँ पास कर दो, कॉमा लगा, इसके अंदर प्राइस की भी एक प्रॉपर्टी है और प्राइस करो, ये जो प्रोडक्शन मेथड की प्राइस कर दो और फिर यहाँ पे देखो पास कर दे। तो अब देखो अब ये जो मैंने ऑब्जेक्ट बनाया ना जिसका मैंने नाम क्या रखा है पी, अब इसको देखो मैं कहाँ पे स्टोर करूंगा। देखो ये जो मैंने कंटेक्स्ट का वेरिएबल बनाया था ना टॉप पे, ठीक है, जो कि हमारे डीबी कंटेक्स्ट का वेरिएबल था, ठीक है, और इसके अंदर यहाँ पे देखो हमारे पास एक डीबी सेट था जिसका नाम क्या है, यहाँ पे देखो प्रोडक्ट्स, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखो हमारा ये डीबी कंटेक्स्ट क्लास है, इसके अंदर मैंने आपको बताया था ना ये जो हमारे पास डीबी सेट है जिसका क्या नाम है प्रोडक्ट्स, यही हमारे डेटाबेस के अंदर जो प्रोडक्ट वाला टेबल है ना उसको रिप्रेजेंट कर रहा है। मतलब मैं यहाँ पे जो मैंने ऑब्जेक्ट बनाया ना पी, उसको मैं इस डीबी सेट के अंदर इंसर्ट करूंगा तो होगा क्या, ऑटोमेटिक वो हमारे टेबल के अंदर इंसर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाओ, देखो आपको नजर आ रहा है ऑटोमेटिक ये आपको दिखा रहा है, टैप करता हूं तो ये देखो, मतलब मैं क्या कह रहा हूं कि भाई ये जो हमारा प्रोडक्ट्स वाला डीबी सेट है इसके अंदर ऐड कर दो क्या, ये पी, ये पी क्या है, ये वाला ऑब्जेक्ट जो कि मैंने यहाँ पे इस तरह से इनिशियलाइज किया है, ठीक है। और उसके बाद अब यहाँ पे हमें क्या करना है, कंटेक्स्ट डॉट सेव चेंजेस वाला मेथड हमें यहाँ पे कॉल करना है, जिससे क्या होगा हमारे पास ये जो डेटा है ये सक्सेसफुली इसके अंदर परमानेंटली यहाँ पे स्टोर हो जाएगा, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे देखो मैं एक टेम्प डेटा बनाता हूँ, ठीक है, जिसके अंदर मैं सक्सेस का मैसेज स्टोर करूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसको कह देता हूँ सक्सेस, और इसके अंदर यहाँ पे मैं कह देता हूँ, ठीक है, मैसेज पास कर देता हूँ प्रोडक्ट एडेड। आप कुछ भी मैसेज पास कर सकते हो, मैंने सिंपल सा मैसेज यहाँ पे पास किया। और उसके बाद मैं कह रहा हूँ कहाँ पे रीडायरेक्ट हो जाओ, देखो मैं यहाँ पे कह रहा हूँ रिटर्न रीडायरेक्ट टू एक्शन, कौन सा वाला एक्शन, यहाँ पे देखो हमारे पास यहाँ पे इंडेक्स है, इंडेक्स का एक एक्शन मेथड है इस प्रोडक्ट कंट्रोलर के अंदर, उसके ऊपर रीडायरेक्ट हो जाओ। क्यों रीडायरेक्ट हो जाओ? क्योंकि भाई देखो ये जो इंडेक्स वाला एक्शन मेथड है ना, वहां पे मैं क्या करूंगा, अपना जो प्रोडक्ट्स है सारे उसको retrieve करूंगा, ठीक है। और देखो ये वाला जो हमारे पास रिटर्न व्यू है ना, इसको मैं यहां से कट करता हूं और ये वाला जो इफ है, ठीक है, इसके बाहर मैं यहाँ पे ले जाता हूं। मतलब देखो ये जो ब्रैकेट क्लोज हो रहा है ये किसका है, मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। देखो ये जो हमारे पास इफ वाला लगाया था ना मैंने, जिसमें मैं चेक कर रहा था कि ये जो हमारे पास फोटो है वो नल तो नहीं है, इसके बाहर मैंने यहाँ पे रिटर्न को रख दिया। मतलब यहाँ पे देखो, ठीक है, मैं इसको थोड़ा सा नीचे करता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखो मैं क्या कह रहा हूँ कि भाई अगर ये वाली कंडीशन ट्रू हो जाती है तो ये सारा कोड एग्जीक्यूट होगा, लेकिन अगर ये वाली कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो क्या होगा, यहाँ पे देखो ये जो इफ है इसके बाहर मैंने क्या रखा हुआ है, रिटर्न व्यू। मतलब अगर ये वाली कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो उस केस में हमारे पास यही वाला व्यू हमें क्या हो जाएगा, रिटर्न हो जाएगा, ठीक है। अच्छा एक और इंपॉर्टेंट चीज जो मैं आपको बताना भूल गया वो क्या है, यहाँ पे देखो ये जो हमारा ऐड प्रोडक्ट वाला व्यू है भाई देखो इसके अंदर हम image upload कर रहे हैं ना, मतलब फाइल अपलोड कर रहे हैं। तो याद रखना जब भी आप फाइल अपलोड करते हो ना तो आपका जो फॉर्म होता है ना उसके अंदर आपने एक एट्रीब्यूट लाजमी लगाना होता है जिसको हम कहते हैं इंक्रिप्शन टाइप, ठीक है, इंक्रिप्शन टाइप, और इसके अंदर आपने एक वैल्यू पास करनी होती है और वो क्या होती है मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखो ये आपको सेकंड में नजर आ रहा है मल्टी पार्ट फॉर्म डेटा, ये आपने लाजमी देना होता है। और देखो ये मैंने कहाँ पे दिया है, हमारा फॉर्म का जो ओपनिंग टैग है, ठीक है, उसके अंदर मैंने दिया है। क्योंकि देखो अगर आप ये वाला एट्रीब्यूट यहाँ पे नहीं लगाओगे ना तो जो हमारे पास वो जो चूज फाइल वाला जो कंट्रोल होता है ना, एचटीएमएल कंट्रोल, आप उसके साथ कभी भी काम नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये आपने पॉइंट याद रखना है, सही है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो कंट्रोलर में चलते हैं वापस, ठीक है। तो देखो ये सारा कोड मैंने यहाँ पे कर लिया। तो मैं कह रहा हूँ जैसे ही हमारे पास डेटा इंसर्ट हो जाएगा तो हमें कहाँ पे रीडायरेक्ट कर दो, ये जो इंडेक्स वाला हमारे पास एक्शन मेथड है ना, व्यू है, इसके ऊपर रीडायरेक्ट कर दो, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पे क्या करूंगा, देखो हम चलते हैं अपने इंडेक्स के एक्शन मेथड के ऊपर, ठीक है। देखो ये वाला आपको नजर आ रहा होगा और इसके अंदर यहाँ पे पता है मैं क्या करूंगा, देखो ये जो हमारा कंटेक्स्ट है ना, मतलब ये जो डीबी कंटेक्स्ट क्लास का जो हमारे पास ऑब्जेक्ट है, मैं कह रहा हूँ इसके अंदर जो हमारे पास प्रोडक्ट वाला, अ, डीबी सेट है ना, इसको टू लिस्ट के अंदर कन्वर्ट करके, मतलब इसका सारा डेटा टू लिस्ट के अंदर कन्वर्ट करके मैं अपने इंडेक्स वाले व्यू को क्या करवा रहा हूँ, रिटर्न करवा रहा हूँ। तो अभी ये व्यू बना नहीं है तो इस व्यू को हम क्रिएट कर लेते हैं, ठीक है। तो मैं इंडेक्स के ऊपर राइट क्लिक करता हूँ, ऐड व्यू पे चलते हैं, रेजर व्यू यहाँ से सिलेक्ट करेंगे, ठीक है, ऐड रेजर व्यू आ रहा है और यहाँ पे आके टेम्पलेट हम सिलेक्ट करेंगे कौन सी, लिस्ट वाली, मॉडल क्लास यहाँ से सिलेक्ट करेंगे कौन सी, ये जो हमारे पास प्रोडक्ट वाली है, ठीक है। मतलब याद रखना प्रोडक्ट व्यू मॉडल यूज नहीं कर रहा यहाँ पे, अब मैं प्रोडक्ट यूज कर रहा हूँ, ठीक है। तो इसको सिलेक्ट करना है और आपकी ये जो image डीबी कंटेक्स्ट है, ठीक है, यहाँ पे ये आ गया और यहाँ पे अब इसको मैं ऐड के ऊपर क्लिक करता हूँ। अच्छा व्यू बनाते हुए यहाँ पे एरर आ रहा है, एरर क्यों आ रहा है इसको देख लेते हैं, ठीक है। इसको कैंसिल करते हैं।
कैंसिल करते हैं और नीचे चलते हैं, देखते हैं कोई एरर आ रहा है, ठीक है। अच्छा यहाँ पे देखो, यहाँ पे एरर आ रहा है जो क्लोजिंग ब्रैकेट है। अच्छा हो सकता है कि यहाँ पे एक ब्रैकेट मुझसे हट गया हो, ठीक है, यहाँ पे एक और ब्रैकेट मुझे लगाना है, ठीक है। हाँ देखो अब एरर चला गया, मतलब यहाँ पे जो हमारे पास नेम स्पेस वाला यहाँ पे ये जो ब्रैकेट था ना वो गलती से मुझसे हट गया था, इसलिए यहाँ पे एरर आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं दोबारा इस इंडेक्स का व्यू जनरेट करता हूँ, राइट क्लिक करते हैं, ऐड व्यू पे चलते हैं, रेजर व्यू यहाँ से ले लेते हैं और यहाँ पे देखो इंडेक्स है, टेम्पलेट लिस्ट है, ठीक है, और यहाँ पे मॉडल क्लास प्रोडक्ट, ठीक है, ये वाली सेकंड वाली और ये हमारी डीबी कंटेक्स्ट ऐड करते हैं। तो यहाँ पे देखो हमारे पास ये अब इंडेक्स का व्यू सक्सेसफुल क्रिएट हो चुका है, ठीक है। और देखो ये जो मैंने यहाँ पे टेम्प डेटा बनाया था ना, कौन सा वाला मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। अपने प्रोडक्ट कंट्रोल में चलते हैं, ठीक है, यहाँ पे आ जाओ, ठीक है। ये देखो ये जो टेम्प डेटा बनाया था सक्सेस, इसको मैं यहाँ पे कॉल करता हूँ, कहाँ पे, अपने इंडेक्स में, ठीक है, इंडेक्स के व्यू में यहाँ पे देखो ये जो क्रिएट का लिंक है ना, ठीक है, इसके ऊपर मैं यहाँ पे इसको पेस्ट कर देता हूँ, या फिर अपने टेबल के ऊपर, ठीक है, यहाँ पे मैं इसको एक पी का टैग बनाता हूँ, पैराग्राफ का, ठीक है, पैराग्राफ का एक मैं यहाँ पे टैग बनाता हूँ और इसके अंदर यहाँ पे देखो एट the rate मतलब रेजर सिंटेक्स, और इसके अंदर मैं यहाँ पे ये टेम्प डेटा पास कर देता हूँ और इसके अंदर मैं ये जो पैराग्राफ है इसको मैं स्टाइल दे देता हूँ, ठीक है, और इसका कलर मैं ग्रीन रख देता हूँ यहाँ पे, जिससे पता चले कि भाई सक्सेसफुल ये ऐड हो चुका है। क्योंकि जैसे मैं प्रोडक्ट ऐड करूंगा तो वो रीडायरेक्ट होके कहाँ पे आ जाएगा, इस इंडेक्स के हमारे पास यहाँ पे व्यू में आ जाएगा और यहाँ पे जो भी डेटा इंसर्ट किया होगा वो हमें यहाँ पे नजर आ जाएगा, सही है। और देखो ये जो क्रिएट न्यू का आपको ये नजर आ रहा है ना, ये वाला लिंक, इसके अंदर मैं यहाँ पे ऐड प्रोडक्ट वाला जो एक्शन मेथड है उसका मैं यहाँ पे पास कर देता हूँ, ठीक है, उसका नाम ऐड प्रोडक्ट, ताकि जब इस बटन के ऊपर क्लिक होगा तो वो कहाँ पे जाएगा, वो जो हमारा ऐड प्रोडक्ट वाला व्यू था ना, फॉर्म था, उसके ऊपर हमें लेके जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आके इसको सेव करते हैं और अब अपनी एप्लीकेशन को रन करते हैं और इसका रिजल्ट देखते हैं। तो यहाँ पे देखो हमारे ये फॉर्म रन हो चुका है, ठीक है, और अब इसके अंदर मैं कुछ प्रोडक्ट ऐड करता हूँ। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे लिख देता हूँ शर्ट, ठीक है, शर्ट लिख देता हूँ, प्राइस मैं इसकी कर देता हूँ वन थाउजेंड और चूज फाइल हम कर लेते हैं, ठीक है। मेरे पास कुछ इमेजेस हैं, शर्ट से रिलेटेड तो नहीं है, ठीक है, यहाँ पे कोई भी हम डाल देते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल ये वाली डाल देता हूँ मैं, फ्लावर वाली, रेड फ्लावर, इसको सिलेक्ट करते हैं तो देखो इसका नाम आ गया और अब क्रिएट के ऊपर क्लिक करते हैं और इसका रिजल्ट देखते हैं। तो ये देखो हमारे पास इंसर्ट हो गया और ये देखो हमें कहाँ पे रीडायरेक्ट करके ले आया, इंडेक्स वाले व्यू में। लेकिन यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको नजर आ रहा होगा अभी image पाथ के अंदर वो जो हमारा पाथ स्टोर हुआ है ना डेटाबेस के अंदर, वही गेट हो रहा है। मैं आपको अपना डेटाबेस दिखा देता हूँ, यहाँ पे आ जाओ, ठीक है। देखो ये हमारा डेटाबेस है और यहाँ पे आके मैं दोबारा अपना ये वाला जो प्रोडक्ट वाला टेबल है इसको सिलेक्ट करके दिखाता हूँ, क्योंकि इसके अंदर एक रिकॉर्ड इंसर्ट हो चुका है, ठीक है। सिलेक्ट करते हैं तो ये देखो एक रिकॉर्ड इंसर्ट हो गया, आईडी ऑटो इंक्रीमेंट है, ठीक है। और देखो यहाँ पे ये जो हमारे पास image है वो ये वाली है, जेपीजी। तो भाई एक चीज नोटिस करो, यहाँ पे आओ, देखो मैंने आपको बताया था ना, मैंने गुइड यूज किया था, तो ये देखो ये यहां से लेके यहां तक ये जो डेटा है ना, ये हमें गुइड मतलब ग्लोबली यूनिक आइडेंटिफायर ने हमें ये वाला जो पूरा एक रैंडम स्ट्रिंग है ये हमें जनरेट करके दिया है।
और ये हर image के लिए यूनिक होगा, याद रखना, ठीक है। लेकिन भाई यहाँ पे देखो, यहाँ पे image आनी चाहिए, मतलब यहाँ पे image का पाथ नहीं आना चाहिए, यहाँ पे एक्चुअल image आनी चाहिए। लेकिन अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं, देखो मैंने क्या बताया था कि वो जो image है वो हमारे पास इमेजेस के फोल्डर के अंदर भी ऐड हुई है। तो अगर यहाँ पे देखो ये इमेजेस वाला फोल्डर आपको दिखाऊं, मैं इसको एक्सपेंड करता हूं तो ये देखो इसके अंदर image आपको नजर आ रही है। और देखो ये कौन सी image है, यही वाली जो अभी मैंने इंसर्ट की है। तो भाई देखो अब इसको मुझे सही तरह दिखाना है कहाँ पे, अपने इंडेक्स के व्यू में। तो आपने यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो ये जो टी एच आपको नजर आ रहा है ना, ठीक है, हेडिंग, इसके अंदर यहाँ पे मैं इसको हटाता हूँ डिस्प्ले नेम फॉर को, और इसके अंदर मैं यहाँ पे image पास कर देता हूँ ताकि हेडिंग के अंदर सिर्फ क्या नजर आए, image नजर आए, ठीक है। और अब नीचे आ जाओ, यहाँ पे देखो ये जो फॉर ईच लूप है ना, ये क्या कर रहा है, यही आपका वो जो टेबल है ना डेटाबेस के अंदर, वहीं से डेटा फेच करके यहाँ पे आपको डिस्प्ले करवा रहा है। तो यहाँ पे देखो ये वाला जो टीडी है, यहाँ पे देखो यहाँ पे image पाथ नजर आ रहा है, तो मुझे यहाँ पे image पाथ नहीं दिखाना बल्कि एक्चुअल image दिखानी है। तो उसके लिए देखो ये वाली लाइन मैं यहाँ से कट करता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे आईएमजी का टैग मैं यहाँ से ओपन कर लेता हूँ, ठीक है, और इसके अंदर एसआरसी के अंदर, ठीक है, मैं ये पास कर देता हूँ, ठीक है। और इसके शुरू में देखो यहाँ पे तो image का पाथ आएगा ना, कौन सा वाला, ये वाला, ये वाला जो मैंने आपको दिखाया, यहाँ पे ये image का पाथ यहाँ पे आएगा। लेकिन ये image कहाँ पे रखी हुई है, हमारे इमेजेस के फोल्डर में रखी हुई है। तो इसके शुरू में यहाँ पे देखो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, देखो पहले टिल्ड का सिंबल और उसके बाद यहाँ पे फॉरवर्ड स्लैश और उसके बाद देखो इमेजेस और उसके बाद दोबारा फॉरवर्ड स्लैश। मतलब ये जो टिल्ड का सिंबल है किसको रेफर करता है, ये जो हमारा रूट प्रोजेक्ट है ना इसको रेफर करता है। और इसके अंदर ये जो इमेजेस का फोल्डर है ये कहाँ पर है, डब्ल्यू डब्ल्यू रूट के अंदर। लेकिन यहाँ पे देखो आपको डब्ल्यू डब्ल्यू रूट देने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट यहाँ पे क्या करोगे, ये इमेजेस वाला यहाँ पे जो फोल्डर है वो यहाँ पे इस तरह से पास कर दोगे, ताकि ये जो आपकी image है वो बिल्कुल सही तरह यहाँ से पिक कर ले, कहाँ से, आपके इमेजेस के फोल्डर में से, सही है। और भाई आप देखो इस image का मैं यहाँ पे हाइट और विड्थ भी सेट कर लेता हूँ। तो उसके लिए यहाँ पे देखो मैं इनलाइन सीएसएस यूज करता हूँ स्टाइल का, यहाँ पे कीवर्ड, और यहाँ पे मैं सबसे पहले कहता हूँ विड्थ, ठीक है, विड्थ यहाँ पे मैं कह देता हूँ हंड्रेड पी एक्स, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पे मैं कहूँगा हाइट, ठीक है, हाइट भी मैं यहाँ पे कर देता हूँ हंड्रेड पी एक्स, ठीक है, सही है। तो यहाँ पे मैंने इसकी कुछ सी एस एस भी यहाँ पे अप्लाई कर दी, क्योंकि ये जो image है ये बहुत बड़ी है, इसको मुझे अपने टेबल में दिखाना है, इसलिए मैंने इसका साइज छोटा कर दिया, ठीक है। तो अब यहाँ पे आके मैं इसको रन करता हूँ और इसका रिजल्ट देखते हैं। तो यहाँ पे देखो एप्लीकेशन रन हो चुकी है। और भाई आपको पता है मैंने यहाँ पे रिक्वायर्ड वैलिडेशन भी लगाई थी ना, तो अगर मैं डायरेक्ट क्रिएट के ऊपर क्लिक करूँ तो देखो सबके एरर मैसेज आ रहे हैं नीचे, ठीक है। तो अब यहाँ पे मैं फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे कहता हूँ शूज, ठीक है, आइटम का नाम है, प्रोडक्ट का नाम है शूज, यहाँ पे मैं कह देता हूँ फिफ्टीन हंड्रेड इसकी प्राइस है, चूज फाइल करते हैं और यहाँ पे मैं कोई भी दूसरी image सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है, ये डेजर्ट वाली image सेलेक्ट करते हैं, ओपन करते हैं और यहाँ पे अब मैं इसको क्रिएट पे क्लिक करता हूँ क्रिएट करते हैं। तो ये देखो जैसे क्रिएट किया ये हमें रिडायरेक्ट करके कहाँ पे ले आया, इंडेक्स के ऊपर। और अब यहाँ पे देखो बिल्कुल सही तरह से हमारी इमेजेस हमें शो हो रही हैं, क्योंकि हमने उनका पाथ क्या कर दिया यहाँ पे सही तरह से सेट कर दिया, मतलब आईएमजी का जो टैग होता है वो यहाँ पे लगा दिया। और ऊपर देखो मैसेज आ रहा है प्रोडक्ट एडिट का, जो हमने अपने टेम्प डेटा के अंदर पास करके यहाँ पे इंडेक्स के अंदर लगाया था। लेकिन भाई देखो अभी जब हम अपनी एप्लीकेशन रन कर रहे हैं तो सबसे पहले वो जो ऐड प्रोडक्ट वाला व्यू है ना वो शो हो रहा है। मैं चाह रहा हूँ सबसे पहले हमें ये वाला पेज, इंडेक्स वाला पेज शो होना चाहिए, और फिर जब हम क्रिएट न्यू के ऊपर क्लिक करेंगे तो हम कहाँ पे चले जाएंगे, इस वाले पेज पे चले जाएंगे जहां से हम अपना प्रोडक्ट ऐड करेंगे। ठीक है, तो उसके लिए सिंपल सा काम करना है, यहाँ पे आ जाओ, एप्लीकेशन को स्टॉप करते हैं, प्रोग्राम डॉट सी एस के अंदर चलते हैं, और यहाँ पे देखो पहले मैंने क्या पास किया था, ऐड प्रोडक्ट, अब मैं यहाँ पे पास कर देता हूँ इंडेक्स। मतलब ये जो प्रोडक्ट कंट्रोलर के अंदर इंडेक्स वाला एक्शन मेथड है ना, ये सबसे पहले कॉल होना चाहिए। ठीक है, तो अब अगर मैं आपको अपना डेटाबेस दिखाऊं, यहाँ पे आ जाओ, ये देखो मैं यहाँ पे आके दोबारा इसको कमांड को एग्जीक्यूट करता हूँ, तो ये देखो अब हमारे पास दो यहाँ पे ऐड हो चुकी है, मतलब दो प्रोडक्ट्स यहाँ पे ऐड हो चुके हैं, और देखो उनका पाथ यहाँ पे इस तरह से आपके पास गेट हो रहा है। मतलब हम पाथ डेटाबेस टेबल से फेच करते हैं, और वो जो पाथ है वो एक्चुअल में कहाँ से उठाता है, हमारे जो प्रोजेक्ट के अंदर इमेजेस का फोल्डर है ना वहां से उसको पिक करता है। तो भाई देखो ये हमारे स्टेप नंबर 6 हो गया। ठीक है, यहाँ पे आ जाओ। ठीक है, अब आ जाओ हमारा लास्ट स्टेप, और वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट भी है। ठीक है, किस तरह से, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो स्टेप नंबर 7, इसके अंदर क्या कह रहा है, add validations while uploading image. मतलब अब हमें क्या करना है, कुछ वैलिडेशंस को ऐड करना है जब भी हम image upload करते हैं। मतलब कुछ कॉमन वैलिडेशन है, कौन कौन सी भाई देखो, एक तो रिक्वायर्ड हो गया, बाकी दो और हैं। वो दो कौन कौन सी है भाई देखो, अक्सर ऐसा होता है कि जो हमारा यूजर है ना वो एक लार्ज image, मतलब एक बड़ी image जिसका साइज बहुत ज्यादा है, फॉर एग्जाम्पल 2 MB का है, 3 MB का है, 5 MB का है, तो इस तरह की image भी यूजर अपडेट करने की कोशिश कर सकता है, मतलब अपलोड करने की कोशिश कर सकता है। तो हमें वहां पे उसको रोकना है, क्योंकि भाई देखो जितनी ज्यादा बड़ी साइज की जो इमेजेस हैं वो हमारे इमेजेस के फोल्डर के अंदर जाएंगी ना, और इमेजेस का फोल्डर कहाँ पे होता है, हमारे प्रोजेक्ट के अंदर होता है। तो भाई अगर इमेजेस के फोल्डर के अंदर हमारे पास ज्यादा साइज वाली इमेजेस होंगी तो इसका मतलब हमारा जो प्रोजेक्ट होगा, हमारी जो एप्लीकेशन होगी, उसकी परफॉर्मेंस भी डाउन हो सकती है। तो इसलिए हमने कोशिश करना है कि कम से कम साइज होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ पे वैलिडेशन लगाएंगे कि भाई जो भी image upload होगी वो 1 MB से लेस देन होनी चाहिए। अगर 1 MB से ज्यादा होगी तो हमारे पास यहाँ पे एरर आना चाहिए। एक तो ये वाली वैलिडेशन हो गई, और दूसरा कि भाई यहाँ पे हम सिर्फ 3 टाइप की इमेजेस को हम यहाँ पे क्या करवाएंगे, अलाउ करवाएंगे। मतलब आपको पता है ना हमारे पास इमेजेस बहुत सारी एक्सटेंशंस की होती हैं, जिस तरह जेपीजी भी होता है, पीएनजी भी होता है, टिफ भी होता है, जीआईएफ भी होता है, मतलब जिफ इमेजेस भी होती हैं, बहुत सारी होती हैं। लेकिन मैं यहाँ पे सिर्फ कौन कौन सी एक्सटेंशन अलाउ करवाऊंगा, पीएनजी, जेपीजी और जेपीईजी, बस सिर्फ 3, इसके अलावा नहीं। तो अब ये वाला काम करना है और उसके बाद अपने लेक्चर को हम वाइंड अप करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आ जाओ। ठीक है, तो यहाँ पे देखो मैं अपने प्रोडक्ट कंट्रोलर के अंदर चलता हूँ।
और यहाँ पे देखो जहाँ पे मैंने इफ कंडीशन लगाई है ना ये वाली, इसके शुरू में यहाँ पे देखो मैं दो वेरिएबल्स बनाता हूँ, ठीक है। सबसे पहले मैं एक वेरिएबल बनाता हूँ ई एक्स टी, ई एक्स टी मतलब एक्सटेंशन, और इसके अंदर यहाँ पे देखो जो पाथ क्लास थी इसका एक मेथड होता है जिसका क्या नाम है, गेट एक्सटेंशन, ठीक है। और इसके अंदर मैं पास कर देता हूँ ये जो हमारा प्रॉड वाला ये जो पैरामीटर है प्रोडक्ट डॉट फोटो, और इसके अंदर से मैं फाइल नेम को गेट कर रहा हूँ, मतलब जो भी फाइल अपलोड हुई है उसका पूरा फाइल नेम मैं यहाँ से गेट कर रहा हूँ। और ये जो गेट एक्सटेंशन है ना वो पता है क्या करेगा, उस फाइल की जो एक्सटेंशन है ना उसको गेट करेगा और इस ई एक्स टी के वेरिएबल के अंदर स्टोर कर देगा। और ये वाला वेरिएबल मैंने क्यों बनाया, क्योंकि मैंने क्या बताया, मुझे चेक करना है कि कौन सी एक्सटेंशन हमारा यूजर पास कर रहा है, मतलब कौन सी एक्सटेंशन वाली इमेज पास कर रहा है, ठीक है। एक तो ये वाला वेरिएबल हो गया। दूसरा वेरिएबल यहाँ पे मैं बनाऊंगा L E N, L E N मतलब लेंथ, या फिर लेंथ के बजाय मैं यहाँ पे इसको कह देता हूँ साइज, ठीक है। मतलब इमेज का साइज मैं यहाँ पे गेट करूंगा किस तरह से, यहाँ पे देखो मैं कह रहा हूँ प्रॉड, ठीक है, डॉट, इसके अंदर फोटो है, ठीक है, फोटो डॉट, और इसके अंदर एक प्रॉपर्टी होती है लेंथ की, ठीक है, ये वाली। मतलब देखो जो भी हमने फोटो यहाँ पे अपलोड किया ना उसकी लेंथ हमें गेट करके देगा और इस वेरिएबल साइज के अंदर पास कर देगा। लेकिन भाई याद रखना वो जो लेंथ गेट करके देगा ना वो बाइट्स में गेट करके देगा, मतलब वो एमबी जीबीज वगैरह में गेट करके नहीं देगा बल्कि बाइट्स में गेट करके देगा। तो जब हम वैलिडेशन लगाएंगे तो उसके अंदर भी हम क्या करेंगे, बाइट्स का कॉन्सेप्ट यूज करेंगे, ठीक है। ठीक है, तो अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैं एक इफ कंडीशन लगाता हूँ, ठीक है, इफ कंडीशन लगाता हूँ और यहाँ पे देखो मैं क्या कह रहा हूँ कि जो ई एक्स टी है मतलब एक्सटेंशन वाला वेरिएबल है, अगर ये इक्वल्स है, अगर ये इक्वल्स है किसके, यहाँ पे देखो मैं यहाँ पे सबसे पहले कहता हूँ डॉट पी एन जी, ठीक है, और फिर उसके बाद इसी लाइन को मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ क्योंकि मुझे मल्टीपल एक्सटेंशंस को चेक करवाना है, और ऑपरेटर यहाँ पे यूज कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं पास कर देता हूँ जे पी जी, ठीक है, और उसके बाद दोबारा और ऑपरेटर यूज कर रहा हूँ, ठीक है, और यहाँ पे मैं इसको पास कर देता हूँ जे पी ई जी, ठीक है। मतलब देखो यहाँ पे मैं क्या कह रहा हूँ कि भाई अगर इन तीनों में से कोई एक भी कंडीशन ट्रू हो जाती है, मतलब अगर यूजर ने इन तीनों में से कोई एक एक्सटेंशन की फोटो अपलोड की है तो ये वाला सारा कोड एग्जीक्यूट हो जाए, ठीक है। तो देखो ये वाला जो इसका इफ का ये जो क्लोजिंग ब्रैकेट है ना, इसको पता है मैं कहाँ बंद करूंगा, यहाँ पे देखना, ठीक है, इसको मैं बंद करूंगा यहाँ पे, ठीक है। देखो ये जो हमारा रिटर्न वाली लाइन है ना, रीडायरेक्ट टू एक्शन, इसके बाद यहाँ पे मैं इसको इस तरह से पेस्ट करूंगा और इसके बाद मैं यहाँ पे एल्स का पार्ट लगा दूंगा, ठीक है। एल्स का पार्ट कब चलेगा, जब हमारे पास यूजर इन तीन एक्सटेंशन के अलावा कोई चौथा या पांचवें टाइप का जो फोटो है वो अपलोड करने की कोशिश करेगा। तो उसके अंदर यहाँ पे देखो मैं दोबारा यहाँ पे टेम्प डेटा बनाता हूँ और मैं यहाँ पे कहता हूँ E X T error, E X T error मतलब एक्सटेंशन एरर, और इसके अंदर यहाँ पे मैं पास कर देता हूँ, एक मैसेज पास कर देता हूँ, only P N G, J P G and J P E G images allowed, सही है। मैसेज आप कुछ भी पास कर सकते हो, मैं सिंपल सा मैसेज यहाँ पे पास कर रहा हूँ, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट समझना, मतलब अगर यहाँ पे इन तीनों में से कोई एक कंडीशन भी सेटिस्फाई हो जाती है, ट्रू हो जाती है, तो ये वाला सारा कोड एग्जीक्यूट होगा। लेकिन अगर ये सारी कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो एल्स का पार्ट चलेगा और ये वाला मैसेज हम प्रिंट करवाएंगे अभी अपने क्रिएट वाले व्यू के अंदर, ठीक है।
ठीक है, तो देखो ये एक्सटेंशन वाली वैलिडेशन तो लगा दी, अब दूसरी वैलिडेशन मुझे यहाँ पे लगानी है। देखो यहाँ पे मैं इसी के अंदर, मतलब ये जो इफ लगाया था मैंने एक्सटेंशन के लिए, इसी के अंदर मैं एक और इफ यहाँ पे लगाता हूँ और इसके अंदर यहाँ पे देखो ये जो साइज वाला वेरिएबल मैंने बनाया था ना, ठीक है, ये वाला, अब मैं इसको यूज करूंगा, ठीक है, इसके अंदर नेस्टेड if के अंदर। तो यहाँ पे देखो मैं कह रहा हूँ कि अगर साइज हमारा लेस देन है और इक्वल है किसके, यहाँ पे देखो मैं यहाँ पे वन एम बी पास कर रहा हूँ, लेकिन वन एम बी पास करूंगा बाइट्स में, तो देखो वन के आगे मैं यहाँ पे छह दफा जीरो लगाऊंगा, इसका मतलब है यहाँ पे ये क्या है, वन एम बी है। मतलब मैं कह रहा हूँ अगर हमारी image का साइज वन एम बी के इक्वल है या वन एम बी से लेस देन है, तब ये सारा कोड एग्जीक्यूट कर दो। मतलब यहाँ पे देखो तब ये सारा कोड एग्जीक्यूट कर दो जो मैंने नीचे लिखा है, ठीक है। और इसका ये जो इफ का क्लोजिंग ब्रैकेट है वो मैं यहाँ पे बंद करता हूँ, ठीक है, जो हमारा रिटर्न है इसके बाद यहाँ पे आके मैं इसको बंद करता हूँ और इसके आगे मैं एल्स ब्लॉक लगा लेता हूँ, ठीक है। मतलब देखो मैं यहाँ पे क्या कह रहा हूँ, पहले चेक करो एक्सटेंशन को, अगर एक्सटेंशन मैच हो जाती है मतलब एक्सटेंशन वैलिड है तो आप इसको चेक करो साइज को। तो अगर साइज वन एम बी से लेस देन है तो ये सारा कोड एग्जीक्यूट करवाओ, लेकिन अगर साइज हमारा वन एम बी से ज्यादा है तो क्या करो, यहाँ पे देखो यहाँ पे मैं ये वाला कॉपी करता हूँ टेम्प डेटा, ठीक है, उसको नीचे पेस्ट करता हूँ एल्स के अंदर, और यहाँ पे मैं कहता हूँ साइज एरर, ठीक है, क्या कहता हूँ यहाँ पे साइज एरर, और इसके अंदर यहाँ पे मैं क्या देता हूँ image must be less than one M B, सही है। मैसेज आप कुछ भी पास करवा सकते हो, ठीक है। तो अब देखो अब ये जो दोनों एरर मैसेजेस हैं, ठीक है, ये मैं कहाँ पे पास करूंगा, ये मैं पास करूंगा अपने क्रिएट पे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो पहले मैं इसको कॉपी करता हूँ और अपने ये जो ऐड प्रोडक्ट वाला व्यू था ना इसके अंदर चलते हैं टॉप पे, ठीक है। देखो ये जहाँ पे हमारा फॉर्म शुरू हो रहा है ना, इसके शुरू में यहाँ पे मैं पी का टैग लेता हूँ, ठीक है, और उसके अंदर एट the rate और इस तरह से मैं इसको पास करता हूँ और यहाँ पे मैं इसका रेड कलर अप्लाई कर देता हूँ, ठीक है, इस तरह से यहाँ पे देखो रेड कलर मैंने अप्लाई कर दिया, ठीक है। और फिर देखो यही वाली लाइन मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ, इसको नीचे पेस्ट करता हूँ और जो मैंने दूसरा बनाया था एक्सटेंशन के लिए, ठीक है, यहाँ पे आ जाओ, एक्सटेंशन के लिए जो बनाया था देखो इसका क्या नाम है, ई एक्स टी एरर, इसको मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ और यहाँ पे चलते हैं और यहाँ पे आके मैं ये जो सेकंड वाले इसके अंदर पास कर देता हूँ, सही है। मतलब अगर साइज का एरर आएगा या एक्सटेंशन का एरर आएगा तो उसी फॉर्म के ऊपर हमें यहाँ पे वो एरर मैसेजेस नजर आ जाएंगे, ठीक है। तो ये कोड था वैलिडेशन के लिए, ठीक है, ये आप अच्छे से देख लो, ये वाला कोड मैंने यहाँ पे किया अपनी वैलिडेशन के लिए ताकि बिल्कुल सही तरह से हमारा ये काम हो जाए, ठीक है। तो अब अपनी एप्लीकेशन को रन करते हैं और इसका रिजल्ट देखते हैं। तो यहाँ पे देखो अब हमारा इंडेक्स का पेज सबसे पहले नजर आ रहा है, ठीक है। क्रिएट न्यू के ऊपर क्लिक करते हैं तो ये हमें कहाँ ले जाएगा, ऐड न्यू वाले ये जो प्रोडक्ट था इसके अंदर। और देखो इसके अंदर मैं अब वैलिडेशन सारी आपको चेक करवाता हूँ, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं अभी क्रिएट पे क्लिक करूँ तो सारे एरर मैसेज आएंगे रिक्वायर्ड वाले। और अब यहाँ पे देखो मैं कुछ भी पास कर देता हूँ, यहाँ पे मैं कह देता हूँ फॉर एग्जाम्पल टाई, ठीक है, प्राइस कर देते हैं यहाँ पे 300, ठीक है, चूज फाइल यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं। और अब देखो अब यहाँ पे मेरे पास एक image है, आपको यहाँ पे नजर आ रही होगी। अगर मैं इसके ऊपर राइट क्लिक करके इसका साइज आपको दिखाऊं राइट क्लिक करते हैं, इसकी प्रॉपर्टीज में जाते हैं। तो यहाँ पे देखो इसका साइज क्या है, 1.78 MB, इसका मतलब 1 MB से बड़ी है, इसका मतलब मैं ये वाली image upload नहीं कर सकता। और यहाँ पे देखो इसके बाइट्स आपको नजर आ रहे हैं, मतलब इसके बाइट्स क्या है, ज्यादा है, जो हमने अपनी वैलिडेशन में लगाए हैं उससे ज्यादा है। तो देखो अगर मैं इस image को यहाँ से सिलेक्ट करके यहाँ पे क्रिएट करने की कोशिश करता हूँ तो आप इसका रिजल्ट देखना। तो ये देखो क्या एरर आ रहा है आपके पास, image must be less than 1 MB, ठीक है। तो ये वाली वैलिडेशन हो गई। अब यहाँ पे देखो चूज फाइल के ऊपर दोबारा जाता हूँ, अब मैं ऐसी एक्सटेंशन वाली image डालता हूँ जो कि अलाउड नहीं है। तो यहाँ नीचे आ जाओ, यहाँ पे देखो मेरे पास पाकिस्तानी फ्लैग है, लेकिन इसकी जो एक्सटेंशन है ना वो मेरे पास क्या है, डॉट आइको, ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे देखो एक्सटेंशन आपको नजर आ रही है डॉट आइको, और ये वाली फाइल मैंने अलाउ नहीं की, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मैं इसको सिलेक्ट करके ओपन करता हूँ, ठीक है। देखो पाक फ्लैग डॉट आइको, और यहाँ पे देखो जैसी क्रिएट के ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये देखो टॉप पे क्या मैसेज आ रहा है, only PNG, JPG and JPEG images are allowed, ठीक है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे कोई image बिल्कुल सही डाल देता हूँ, देखो चूज फाइल पे चलते हैं, ठीक है, नीचे जाते हैं, यहाँ पे देखो ये आपको फ्लावर नजर आ रहा होगा, इसके ऊपर मैं राइट क्लिक करता हूँ, इसकी प्रॉपर्टीज आपको दिखाता हूँ। तो ये देखो ये जेपीजी फाइल है, और अगर आप इसका साइज देखो तो कितना है, 581 KB। 581 KB मतलब यहाँ पे देखो ये बाइट्स में 1 MB से क्या है, कम है। तो अगर मैं इस image को अपलोड करता हूँ, ठीक है, सिलेक्ट करते हैं, ओपन करते हैं और यहाँ पे आके क्रिएट के ऊपर क्लिक करते हैं, तो ये देखो ये image सक्सेसफुली यहाँ पे इंसर्ट हो गई, मतलब अपलोड हो गई, और हमें रिडायरेक्ट करके कहाँ पे ले आया, हमारे इंडेक्स के व्यू में आ गया, ठीक है। मतलब बिल्कुल सक्सेसफुल तरीके से हमने image uploading And Retrieving का जो कॉन्सेप्ट है उसको यहाँ पे अचीव कर लिया विद वैलिडेशंस। और देखो प्रोडक्ट एडिट का भी मैसेज आ रहा है, और यहाँ पे देखो क्रिएट न्यू के ऊपर आप क्लिक करो तो यहाँ पे देखो सबसे लास्ट में एक लिंक आपको नजर आ रहा होगा बैक टू लिस्ट। अगर आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो ये वापस आपको कहाँ पे ले जाएगा, इंडेक्स के व्यू पे ले जाएगा। देख रहे हो जहाँ पे हमने अपना जो प्रोडक्ट्स का डेटा है वो यहाँ पे retrieve किया हुआ है, सही है। तो यहाँ पे हमारा ये लेक्चर हो गया है वाइंड अप। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरा चैनल जरूर सब्सक्राइब करके जाना, इसके साथ साथ बेल का आइकन भी प्रेस करना, क्योंकि और भी बहुत सारी वीडियोस इस लेक्चर सीरीज के अंदर आने वाली हैं। तो मुझे अपनी दुआ में याद रखना, मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए दीजिए इजाजत, अल्लाह हाफिज़।